Good morning dear students. आज हम इस वीडियो लेक्चर में प्लेटीहेलमिन्थ्स का जो क्लासिफिकेशन है उसको पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन हमें सिर्फ क्लास लेवल तक ही पढ़ना है, ठीक है। आपके सिलेबस में अगर हमें पढ़ना है तो क्लास लेवल तक पढ़ना है, उससे आगे क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ेंगे किसी भी फाइलम का हम, ठीक है। तो प्लेटीहेलमिन्थ्स को अगर हम क्लासीफाई करते हैं तो प्लेटीहेलमिन्थ्स जो है वो तीन क्लास में डिवाइड करते हैं हम उसको। प्लेटीहेलमिन्थ्स को हम तीन क्लास में डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड करते हैं कि किस किस बेस पे हम उनको डिवाइड करते हैं, वो है एक तो मोड ऑफ लाइफ उनका, चीफली जो प्लेटीहेलमिन्थ्स की मोड ऑफ लाइफ है, ठीक है, उसके बेस पे हम इनको तीन क्लासेस में डिवाइड कर देते हैं। थ्री क्लासेस, थ्री क्लासेस बनाते हैं हम इसकी, ठीक है। एक क्लास है इसमें टर्बिलेरिया, ठीक है, एक क्लास इसमें ट्रेमेटोडा और एक क्लास है इसकी सिस्टोडा, ठीक है। तो हमने प्लेटीहेलमिन्थ्स को उनकी मोड ऑफ लाइफ के बेस पे, चीफली जो मोड ऑफ, अ, लाइफ है उसका, उसके बेस पे हम इसको डिवाइड कर देते हैं तीन क्लास के अंदर। और बाकी इसमें हम उसका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट देखते हैं, फ्री लिविंग है, पैरासिटिक नेचर है कि नहीं है, ठीक है। ये सारा हम बेस बनाते हैं प्लेटीहेलमिन्थ्स को क्लासीफाई करने के लिए, ठीक। तो तीन क्लास बनाई गई हैं, एक है टर्बिलेरिया, ठीक, एक क्लास है ट्रेमाटोडा और एक क्लास है यहाँ पर सिस्टोडा। तीन क्लासेज हैं। तो कुछ जनरल फीचर जो इन तीन क्लासेज के हैं वो हम देख लेते हैं, इनको कंपेयर कर लेते हैं तीनों क्लासेज को। तो जो टर्बिलेरिया है ये तो इसमें कौन से ऑर्गेनिज्म हैं जो फ्री लिविंग हैं। टर्बिलेरिया क्लास के अंदर फ्री लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। ट्रेमाटोडा के अंदर पैरासिटिक हैं, कैसे हैं, पैरासिटिक। और जनरली कौन से पैरासिटिक हैं, एंडोपैरासाइट्स हैं, जनरली एंडोपैरासाइट्स हैं, ठीक है। सिस्टोडा के अंदर पैरासाइट हैं और सभी के सभी एंडोपैरासाइट हैं, ऑल आर एंडोपैरासाइट, ठीक है, सभी के सभी एंडोपैरासाइट्स हैं। नेक्स्ट, ये जो फ्री लिविंग है ये फ्रेश वाटर और सी वाटर के अंदर मिलते हैं। ठीक है, occurs in fresh water, sea water और ऑन लैंड, ज़मीन पे भी मिलते हैं ये कुछ एक सी वाटर में, और कुछ एक जो हैं वो ज़मीन पे भी होते हैं। ठीक है, तो ये पैरासाइट हैं तो ये किसी न किसी की बॉडी में रहेंगे, किसी एनिमल की बॉडी के अंदर रहेंगे दोनों। ठीक है, तो पैरासाइटिक लिख दिया तो ये बॉडी के अंदर रहेंगे, या कुछ एक हैं जो बॉडी के ऊपर भी रहते हैं एज ए एक्टोपैरासाइट है वो भी है। ठीक है, हम्म, तो यहाँ लिख देते हैं live inside the body of animal या organism, inside the body of animal, other animal, other animal. यहाँ पर भी सेम है। ठीक है, live inside the body of other animal. ठीक है, नेक्स्ट फीचर हम टर्बेलेरिया में देखें, बॉडी जो है वो लीफ लाइक है और अनसेगमेंटेड है। ठीक है, बॉडी कैसी है? Body leaf like and unsegmented, और कैसी है? अनसेगमेंटेड है। ठीक है, बॉडी लीफ लाइक और अनसेगमेंटेड है। यहाँ पर भी बॉडी कैसी है? लीफ लाइक है और अनसेगमेंटेड है, लीफ लाइक अनसेगमेंटेड। और यहाँ पर सूडो सेगमेंट्स हैं, बॉडी के, बॉडी में सूडो सेगमेंट्स हैं, लीफ लाइक तो है, रिबन लाइक है यहाँ पर बॉडी। ठीक है, बॉडी यहाँ पर कैसी है? रिबन लाइक और सूडो सेगमेंटेशन है, या हम कहें सूडो सेगमेंट्स हैं। ठीक है, यहाँ पर जो एपिडर्मिस है वो सीलिएटेड है, एपिडर्मिस is ciliated. और यहाँ पर जो एपिडर्मिस है वो एब्सेंट है एडल्ट फॉर्म में, Absent in adult form, ठीक है, और यहाँ पर एपिडर्मिस यहाँ पर भी नहीं होती है, एपिडर्मिस एब्सेंट है, ठीक है। एपिडर्मिस की जगह पर यहाँ क्या है, क्यूटिकल है, क्यूटिकल is present. Epidermis की जगह यहाँ पर क्यूटिकल की लेयर है, और यहाँ पर भी क्या होगी, क्यूटिकल होगी, क्यूटिकल इज प्रेजेंट, ठीक है, सरफेस पे, ऑन सरफेस, बॉडी सरफेस जो है उस पर एपिडर्मिस की जगह यहाँ क्या है, क्यूटिकल है, यहाँ पर भी क्यूटिकल है, यहाँ पर एपिडर्मिस है, ठीक है। और इनको हम एग्जाम्पल देखते हैं। वैसे जो टर्बिलेरिया है उनको हम कॉमनली प्लेनेरियंस बोलते हैं, commonly called planarians, commonly called planarians, ठीक है। तो यहाँ एग्जाम्पल देखते हैं हम कौन-कौन से हैं। एग्जाम्पल में जैसे डूजेसिया, कॉन्वोल्यूटा, हम्म, ठीक है, और नोटोप्लेना, ये, ये कुछ एक एग्जाम्पल है। डूजेसिया जो है उसको हम प्लेनेरिया बोलते हैं, ये इस क्लास का मेन ऑर्गेनिज्म है, इसीलिए इसको हम प्लेनेरियंस भी बोलते हैं इनको। यहाँ पर जो ट्रेमेटोडा है उसमें एग्जाम्पल है जैसे फैसियोला, ठीक है, और फैसियोला को लीवर फ्लूक भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, लीवर फ्लूक, ठीक है। और इसके अलावा फैसियोला के अलावा इसमें एक ऑर्गेनिज्म है सिस्टोसोमा, ठीक है, और एक है पॉलीस्टोमम, ठीक। जो सिस्टोसोमा है उसको हम ब्लड फ्लूक भी बोलते हैं, ब्लड फ्लूक, ठीक। और इसमें सिस्टोडा क्लास के अंदर जो एग्जाम्पल हैं उसमें टेनिया, टेनिया सोलियम जिसको टेपवर्म बोला जाता है, ठीक है, और एक है इकिनोकोकस, ठीक है। तो यहाँ पर टेनिया सोलियम, टेनिया और इकिनोकोकस है। जो ट्रेमेटोडा क्लास उसमें फेसियोला, सिस्टोसोमा, पॉलिस्टोमम, और इधर जो टर्बिलेरिया क्लास है, ठीक है, टर्बिलेरिया, ये T R T U R लिखना, T U R B E double L A R I, Turbellaria. तो इधर ड्यूजेसिया प्लानेरिया इस क्लास में, कॉन्वोल्यूटा और नोटोप्लेना, ये कुछ एक एग्जाम्पल हैं इसके अंदर, ठीक है। और ये पोलिस्टोमम जो है ये एंडोपैरासाइट है फ्रॉग और टर्टल के अंदर। Endoparasite, endoparasite of urinary bladder, urinary bladder, urinary bladder of turtle and frog, turtle and frog, ठीक है। ये एंडोपैरासाइट है टर्टल और फ्रॉग के अंदर, यूरिनरी ब्लैडर के अंदर, urinary bladder of frog and turtle, ठीक है। इसके बाद भाई ये तो था कुछ क्लास तक उनका क्लासिफिकेशन, सिर्फ हमें क्लास क्लास ही पढ़नी है। इसके बाद हम ये देखते हैं कि जो ये पैरासाइट्स हैं इनके ऐसे स्पेशल एडेप्टेशंस कौन सी हैं जो ये अपनी पैरासिटिक मोड ऑफ लाइफ को ईजिली सर्वाइव कर लेते हैं, या ईजिली ये अपनी पैरासिटिक मोड ऑफ जो लाइफ है इनकी इसमें सर्वाइव कर लेते हैं, ठीक है। या पैरासिटिक मोड ऑफ लाइफ को ये कंप्लीट कर लेते हैं बगैर किसी, बगैर किसी प्रॉब्लम के। तो वो हमें पढ़ना है पैरासिटिक एडेप्टेशन ऑफ प्लेटिहेलमिन्थ्स, कौन कौन सी पैरासिटिक एडेप्टेशन है, कौन कौन से एडेप्टिव फीचर हैं जो उसको सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं उसकी पैरासिटिक लाइफ के लिए, ठीक है। तो एक चीज़ जो फर्स्ट पॉइंट हमें यहाँ याद रखना है कि लोकोमोटरी ऑर्गन्स नहीं होते हैं, Locomotory organs are absent. जो पैरासिट, पैरासाइट्स हैं उनके अंदर लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होते हैं, ठीक है। दूसरा जो फीचर है, दूसरी जो अडेप्टेशन है, डाइजेस्टिव ऑर्गन्स रिड्यूस्ड हैं या फिर एब्सेंट हैं, ठीक है, या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो है वो नहीं होता है इनके अंदर, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट एब्सेंट, ठीक है। नेक्स्ट, सेंस ऑर्गन्स, इनके सेंस ऑर्गन्स ये भी एब्सेंट होते हैं। Sense organs are absent in parasites, parasitic flatworm. ये याद रखना है सभी में नहीं, जो पैरासिटिक फ्लैटफॉर्म है इनके अंदर सेंस ऑर्गन्स नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट अडेप्टेशन देखते हैं। एडेसिव ऑर्गन्स हैं जैसे सक्कर और हुक्स। बॉडी के साथ चिपकने में या बॉडी के साथ अटैच होने में इनके पास क्या होंगे, एडेसिव ऑर्गन्स होंगे, जो इनको बॉडी वॉल के साथ इंटरनली और एक्सटर्नली जो बॉडी सरफेस है उसके साथ अटैच होने में हेल्प करेंगे, ठीक है। Adhesive organs like suckers and hooks are present, ठीक है। ये हुक्स जो हैं ये और सक्कर जो है वो बॉडी के साथ अटैच होने में हेल्प करेंगे, और सक्कर से ही वो ब्लड को सक करता है, ठीक है। सक्कर की हेल्प से ही जो होस्ट ऑर्गेनिज्म है उसके ब्लड को वो सक कर लेता है, ठीक है। और इनका जो बॉडी सरफेस है उस पर क्यूटिकल होगी, क्यूटिकल ऑन बॉडी सरफेस, ठीक है। बॉडी सरफेस पे क्या होगी, क्यूटिकल होगी जो इनको रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगी एन-, एंजाइम्स और जो एंटीटॉक्सिन है होस्ट की उनसे, ठीक है। बॉडी सरफेस पे क्या होगा, क्यूटिकल की लेयर होगी, और ये क्यूटिकल की लेयर जो है उनको रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है एंजाइम्स और एंटीटॉक्सिन से जो होस्ट ऑर्गेनिज्म रिलीज करेगा उनसे, ठीक है। Provide resistance to enzymes and antitoxin and antitoxin of the host. ठीक है, होस्ट की बॉडी जब ये पैरासाइट है होस्ट की बॉडी में जाएँगे तो होस्ट की बॉडी जो है वो रेजिस्टेंस करेगी, इनको रोकने का काम करेगी, तो वो कुछ एंजाइम और एंटीटॉक्सिन रिलीज करेगी, लेकिन इसी क्यूटिकल की जो लेयर है उससे ये बच जाते हैं एंजाइम और एंटीटॉक्सिन से। ठीक है, और रेस्पिरेशन जो यहाँ पर होगा इनके अंदर वो एनएरोबिक होगा। जो एंडोपैरासाइट है उनके अंदर रेस्पिरेशन कैसा होगा, एनएरो एनएरोबिक होगा। रेस्पिरेशन is anaerobic. कौन से? जो एंडोपैरासाइट हैं उनके अंदर तो रेस्पिरेशन कैसा होगा, अनएरोबिक होगा। ठीक है, और एक जो सबसे जब इम्पोर्टेंट जो इनका अडेप्टिव फीचर है वो है इनकी रिप्रोडक्शन की रेट। और रिप्रोडक्शन की जो रेट है उनकी वो काफ़ी ज़्यादा होती है। Reproduction rate is very high. ठीक है, ताकि जल्दी से जल्दी अपने नंबर को बढ़ा सकें और सर्वाइव कर सकें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा नंबर प्रोड्यूस करेंगे ताकि इनका सर्वाइवल रेट बढ़ जाए। ठीक है, और होस्ट की बॉडी में ये इन्फेक्शन या डिजीज़ जो है वो कॉज कर सकें। ठीक है, तो ये कुछ एक पॉइंट है ये आपको याद रखने हैं। होस्ट एंड सॉरी जो पैरासिटिक जो फ्लैटवॉर्म्स हैं उनमें लोकोमोटरी ऑर्गन्स नहीं होंगे, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो है इनका या डाइजेस्टिव सिस्टम कहीं वो एब्सेंट होगा, क्योंकि जो फूड होगा वो ऑलरेडी डाइजेस्टेड होगा तो इन्हें डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेंस ऑर्गन जो है इनके वो एब्सेंट रहेंगे, और जो स्पेशल है इनके पास वो सकर्स और जो हुक्स हैं ये प्रेजेंट होंगे ताकि ये होस्ट की बॉडी के साथ अटैच हो सकें। ठीक है, इनका जो बॉडी सरफेस होगा उस पर क्यूटिकल की लेयर होगी जो उसको रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगी एंजाइम्स और एंटीटॉक्सिन से। और जो एंडोपैरासाइट्स हैं उनके अंदर जो रेस्पिरेशन होगा वो एनारोबिक होगा। ठीक है, और रिप्रोडक्शन की रेट जो है इनकी वो काफ़ी ज़्यादा होगी, और इस ज़्यादा रेट का फ़ायदा इन्हें है कि ये सर्वाइवल रेट जो है इनका वो बढ़ जाता है होस्ट की बॉडी के अंदर। ठीक है, तो ये कुछ पैरासिटिक अडेप्टेशन थी प्लेटीहेलमिन्थ्स की, ये आपको याद रखनी है बेटा। इसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा उसमें हम देखते हैं कि कुछ जो पैरासिटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, फ्लैटवर्म्स हैं, ठीक है, वो कैसे नज़र आते हैं, क्या कुछ उनके जनरल स्पेसिफिक कुछ एक फीचर्स जो हैं वो देखते हैं हम वन बाय वन। ठीक है, अब हम यहाँ कुछ पैरासिटिक जो प्लेटिहेलमिन्थ्स हैं या पैरासिटिक जो फ्लैटवर्म्स हैं उनके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। उनकी स्ट्रक्चर कैसी है, क्या कुछ उनके फीचर्स हैं, एक दो जनरल फीचर्स जो हैं उनके वो देखते हैं, इंपॉर्टेंट फीचर्स, ठीक है। तो फर्स्ट में हम देखते हैं सिस्टोस्टोमा, सिस्टोसोमा, सॉरी सिस्टोसोमा, ठीक है। ये ऑर्गेनिज्म है, पूरा इस तरह से नज़र आता है। और ये इसकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है उसमें जो ये अपर जो ये क्या है ओरल सकर है, ठीक है। ये जो दो इसमें दिखते हैं ये एसिटाब्यूलम है, ये भी सकर की तरह ही है, सकर ही है ये भी एक तरह से। और ये ऑर्गेनिज्म जो आपको दिखता है ये अंदर से जो ऐसे बाहर निकल रहा है ये ऑर्गेनिज्म, ये है फीमेल ऑर्गेनिज्म, ठीक है। और ये जो ऑर्गेनिज्म है ये बाहर वाला ये है मेल ऑर्गेनिज्म। और ये मेल ऑर्गेनिज्म जो है इस फीमेल ऑर्गेनिज्म को अपना जो गायनेकोफोरिक जो कैनाल है, ये जो लाइन आपको दिख रही है ऐसे बीचों बीच, ये जो लाइन है इसको क्या बोलते हैं हम, गायनेकोफोरिक कैनाल बोलते हैं। और ये इस गायनेकोफोरिक कैनाल के अंदर रहती है। ये फीमेल जो है इस मेल की गायनेकोफोरिक कैनाल के अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो ये मेल ऑर्गेनिज्म, ये फीमेल ऑर्गेनिज्म। और ये जो सिस्टोस्टोमा है ये हिपैटिक पोर्टल सिस्टम जो है, ठीक है, और मेसेंट्रिक ब्लड वेसल्स जो है ह्यूमन बीइंग की, उनके अंदर ये as a endoparasite, as a parasite ये रहते हैं वहाँ पर, ठीक है। ये पूरा ऑर्गेनिज्म कौन सा है, सिस्टोस्टोमा की ऐसी शेप हमें नज़र आती है उसमें, जिसमें मेल और फीमेल दोनों हैं, ठीक है। और मेल और फीमेल जो है वो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं यहाँ, क्योंकि सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म का मतलब जिसमें हम मेल और फीमेल को मॉर्फोलॉजिकली देख सकें, उनके सेक्सुअल ट्रेट्स जो हैं वो मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट हों, ठीक है। तो यहाँ पर मेल और फीमेल को हम देख के पहचान सकते हैं कि मेल कौन सा और फीमेल कौन सा ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। तो ये कहाँ रहता है, हिपैटिक पोर्टल सिस्टम और जो मेसेंट्रिक ब्लड वेसल्स हैं ह्यूमन बीइंग की, उनके अंदर ये एंडोपैरासाइट है, ठीक है। इसके अलावा ये यो जो ह्यूमन बीइंग है वो तो इसका प्राइमरी होस्ट हो गया इस तरह से, और जो इंटरमीडिएट और जो सेकेंडरी होस्ट है इस ऑर्गेनिज्म का वो है स्नेल, ठीक है। सेकेंडरी जो होस्ट है इसका वो है स्नेल। और स्नेल के अंदर भी जो जीनस है जैसे लिमनया, एक जीनस जैसे है स्नेल का जो जीनस है लिमनया, उनके अंदर ये प्रेजेंट होता है। एक जीनस और होता है जिसको हम प्लानोर प्लानोरबिस बोलते हैं, ये एक लिमनेया जीनस है। तो लिमनेया जीनस की जो स्नेल्स होंगी इनके अंदर ये एज ए इनको as a intermediate host use करेगा ये, ठीक है। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं और ये डिजीज कोज करते हैं और डिजीज को बोलते हैं सिस्टो सिस्टोसोमियासिस, ठीक है। इस डिजीज, ये जो डिजीज कोज करते हैं वो है सिस्टोसोमियासिस, ठीक है। ये पूरा ऑर्गेनिज्म आपको ऐसे ध्यान रखना है, इस तरह से होता है। फिर इसके बाद दूसरा जो एक ऑर्गेनिज्म है वो है फैशियोला, फैशियोला हिपैटिका इसको बोलते हैं, पूरा नाम इसका है फैशियोला हिपैटिका। ये पूरा इस तरह का ऑर्गेनिज्म है यहाँ पर, ठीक है। अपर जो ये पार्ट है उसका ये है ओरल सक्कर, ये कौन सा है, ओरल सक्कर। इसी की हेल्प से ये बॉडी के साथ अटैच होता है, बॉडी वॉल जो उसके साथ अटैच होता है, ठीक है। और ये बीच में जो एक ये स्पॉट दिख रहा है ये है माउथ इसका, ठीक है। ये जो पूरा दिख रहा है ये वेंट्रल सक्कर है, ये भी इसको वॉल के साथ, बॉडी वॉल के साथ अटैच होने में हेल्प करता है। और ये ऊपर की छोटी सी जो लाइन है ये है, ये जो ऊपर जो डॉट जो दिख रहा है, एक स्पेस जो दिख रहा है ये है कॉमन जेनिटल पोर, जिसके थ्रू ये रिप्रोडक्शन जो है, गैमेट्स की जो एंट्री है और जो ऑर्गेनिज्म है इसे बाहर निकलता है, ठीक है। इसके बाद ये जो फैशियोला है ये मिलेगा लीवर और बाइल डक्ट के अंदर, ठीक है। सीप और गोट इनके प्राइमरी होस्ट हैं, इनके जो लीवर और बाइल हैं, बाइल डक्ट जो है उनके अंदर ये एज ए पैरासाइट प्रेजेंट होता है। सेकेंडरी होस्ट में यहाँ पर है पॉन्ड स्नेल, ठीक है। मोलस्क जो है उसमें पॉन्ड स्नेल जो है उनके अंदर ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ये डिजीज जो कोज करता है, ये कौन सी डिजीज कोज करता है, लीवर रोट जो है वो डिजीज ये कोज करता है यहाँ पर, ठीक है। और लीवर रोट बोले या उसको हम फेशियोलोसिस भी बोला जाता है, फेशियोलियासिस डिजीज इसको बोला जाता है, ठीक है। मतलब आपको याद रखना है कि फैशियोला कौन सी डिजीज कोज करता है, लीवर रोट या फेशियोलियासिस, ठीक है। और इसके बाद हमारे पास एक और थर्ड जो पैरासाइट है, पैरासिटिक फ्लैटवर्म है, वो है इकिनोकोकस ग्रेनुलोसस, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर इसकी ऐसी होगी फैशियोला की, याद रखनी है आपको, डायग्रामेटिक डायग्राम बनाना है इनका पूरा। और थर्ड जो एक ऑर्गेनिज्म है वो है इकिनोकोकस ग्रेनुलोसस, ये है इकिनोकोकस ग्रेनुलोसस। और इकिनोकोकस ग्रेनुलोसस एक इसकी जो क्लास है वो है सिस्टोडा क्लास, उसके अंदर आता है जिसमें टेपवर्म आता है, ठीक है। बिल्कुल फ्लैट बॉडी है, रिबन लाइक बॉडी होगी इसकी थोड़ा सा, ठीक है, इकिनोकोकस।
तो इसमें ये कई सारे इसके पार्ट हैं, ठीक है। ये जो अपर पार्ट आपको यहाँ से ये दिख रहा है ये रोस्टेलम है, ठीक है। रोस्टेलम के नीचे ये हुक्स जो हैं, हुकलेट्स, हुक्स जो आपको ये नज़र आ रहे हैं इसमें ऐसे, और यहीं पर जो ये दो सक्कर जो हैं यहाँ प्रेजेंट होंगे। और ये जो पूरी जो ये स्ट्रक्चर, इसको क्या बोलते हैं हम, स्कोलेक्स बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, स्कोलेक्स बोलते हैं, ठीक है। स्कोलेक्स से नीचे का जो ये रीजन है ये है नेक उसकी, ठीक है। और नेक से नीचे का जो ये नीचे का जो पार्ट हो जाता है वो होता है स्ट्रोबिला। और इस स्ट्रोबिला के अंदर ये जो पार्ट है यहाँ से यहाँ नेक से नीचे का जो ये पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोबिला बोलते हैं। तो बॉडी जो है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, स्कोलेक्स, नेक और ये स्ट्रोबिला। स्ट्रोबिला के अंदर ये छोटे-छोटे जो ये पार्ट आपको दिख रहे हैं, सेगमेंट्स जो दिख रहे हैं, इनको क्या बोलते हैं हम, प्रोग्लोटिड्स बोल देते हैं। तो ये जो स्ट्रोबिला के अंदर तीन से चार प्रोग्लोटिड्स होंगे। जो नेक के बिल्कुल नज़दीक होगी, जो नेक से डायरेक्टली अटैच होगी, वो होगी इमेच्योर प्रोग्लोटिड्स, ठीक है। इसके बाद में नीचे वाली जो हो जाएगी वो मैच्योर प्रोग्लोटिड्स हो जाएगी, ठीक है। और एक और जो लास्ट वाली जो होती है उसको हम ग्रेविड जो प्रोग्लोटिड्स हैं वो बोलते हैं इनको। तो इसी के अंदर टेस्टिस भी होगा और ओवरी भी होंगी। यहाँ पर टेस्टिस और ओवरी दोनों मेल और फीमेल गैमेट जो है वो प्रोड्यूस करेंगी। टेस्टिस जो है वो मेल गैमेट प्रोड्यूस करेगा और ओवरी जो है वो फीमेल गैमेट प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। इधर ये एग्स आपको दिख रहे हैं, ये ऐसे ब्रांच जो इसका यूट्रस है वो नज़र आ रहा है जिसके अंदर ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट होगा आगे इसमें, ठीक है। ये जेनिटल पोर है यहाँ से, ठीक है। तो इकिनोकोकस जो है उसको हम डॉग टेपवॉर्म भी बोलते हैं, ठीक है। इकिनोकोकस को क्या बोलते हैं हम, डॉग टेपवॉर्म, क्योंकि ये जो एंडोपैरासाइट है डॉग्स और कैट्स के अंदर, फॉक्सेस के अंदर ये एंडोपैरासाइट है। तो Echinococcus is the parasite in dogs, cats and foxes, ठीक है, एटसेट्रा। इंटेस्टाइन में रहेगा, उनके इंटेस्टाइन के अंदर ये एंडोपैरासाइट है, ठीक है। बॉडी तीन पार्ट में डिवाइडेड है, स्कोलेक्स, नेक और स्ट्रोबिला। ये स्कोलेक्स हो गया है, ये नीचे का ये क्या हो गया है, ये नेक हो गई है और ये नीचे स्ट्रोबिला हो गया है, ठीक है। एक स्ट्रोबिला में तीन से चार प्रोग्लोटिड्स होंगे और इसको, इस इकिनोकोकस को हम हाइडेटिड वॉर्म भी बोलते हैं। और अनफॉर्चुनेटली अगर कभी ये ह्यूमन बीइंग के अंदर एंटर कर जाता है तो ये डिजीज़ कोज करता है, हाइडेटिड डिजीज़, जो कि फैटल डिजीज़ है, क्योंकि इसके सिस्ट जो हैं फिर वो ब्रेन में पहुंच जाते हैं और ब्रेन को डैमेज कर देते हैं और ये फैटल डिजीज़ है, इससे डेथ भी हो जाती है, ठीक है। तो ये था इकिनोकोकस का डायग्राम और ये इसके कुछ फीचर्स थे आपको याद रखने। इसमें मेनली तो आपको याद रखना है कि कौन सा पैरासाइट जो है कौन सी डिजीज़ कोज करता है, ये ज़रूर याद रखना है आपको, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट एक है टेपवॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट एक जो पैरासिटिक प्लेटिहेलमिन्थ्स है उसमें नाम आता है टेपवॉर्म का। और टेपवर्म को आ, हम पोर्क टेपवर्म बोलते हैं, ठीक है। और जो साइंटिफिक नेम है इसका वो है टेनिया सोलियम, ठीक है, या इसको बोलते हैं पोर्क टेपवर्म। पोर्क टेपवर्म क्यों? क्योंकि ज़्यादातर ये जो पिग है उसके जो फ्लैश है, जो उसका मीट है, ठीक है, उससे ये ट्रांसफ़र होता है और ज़्यादातर उनके अंदर ही मिलता है, ये उनके इंटेस्टाइन में ही प्रेजेंट होता है। और अगर कोई ऑर्गेनि हम ह्यूमन बीइंग अगर अनकुक्ड पिग जो मीट अगर हम उसको खाएं तो इसके जो सिस्ट हैं वो हमारी बॉडी में भी एंटर कर जाता है, एंटर कर जाता है। अंडर कुकड मतलब कम पका हुआ अगर हम मीट खाएं पिग का, ठीक है, अनकुक्ड नहीं, अंडर कुकड जो मीट खाएं, कम पका हुआ, तो ये हमारी बॉडी में एंटर कर सकता है। और ये काफ़ी लंबा होता है, इसकी लेंथ जो है वो काफ़ी होती है, काफ़ी बड़ा ऑर्गेनिज्म है ये, ठीक है। और इसमें लगभग ये जो आठ से दस मीटर जो है इसकी one point eight to four point metre length जो है इसकी वो होती है। और टेनिया सोलियम जो है उसकी लेंथ जो है वो आठ से बारह मीटर तक हो सकती है, ठीक है। तो जो अलग-अलग इसमें लेंथ का साइज होता है, या हम कहें अलग-अलग साइज होगा इसका। तो जो टेनिया सोलियम है इसकी जो साइज है, जो लेंथ है इसकी, वो है लगभग one point eight to four point five metre, ठीक है। इसकी लेंथ जो होगी, लेंथ जो होगी वो है one point eight to four point five metre तक इसकी लेंथ होती है, ठीक है। ये पूरा जो ऑर्गेनिज्म है आपका ऐसा दिख रहा है काफ़ी लंबा होता है, ये पूरा इतना बड़ा ऑर्गेनिज्म है कंप्लीट, ठीक है। और इसमें इसके वही तीन पार्ट हैं, बॉडी जो है उसके इसमें तीन पार्ट हैं, स्कोलेक्स है, नेक है और स्ट्रोबिला है। तो स्कोलेक्स तो ये रीज़न हो गया है, नेक वाला ये पार्ट हो गया है इसका, ठीक है। और ये वाला कौन सा पार्ट हो गया है, स्कोलेक्स हो गया है इसका, इसको हम क्या बोलते हैं, स्कोलेक्स, ठीक है। और ये नीचे का जो पार्ट हो गया है नेक हो गई है, और नेक से आगे का जो ये पार्ट हो गया है ये किस में आता है, स्ट्रोबिला के अंदर आता है। स्ट्रोबिला में वही प्रोग्लोटिड्स होंगे, इन सेगमेंट को क्या बोलते हैं हम, प्रोग्लोटिड्स बोलते हैं।
जो नेक के बिल्कुल नज़दीक होते हैं ये इमेच्योर प्रोग्लोटिड्स हैं और नए प्रोग्लोटिड्स जो हैं वो बडिंग से बनते हैं। तो बडिंग से बनते हैं तभी इसमें यहाँ क्या है, ये छोटे छोटे सेगमेंट्स हमें नज़र आते हैं, इन्हीं को बोलते हैं हम सूडो सेगमेंट्स। और जो प्रोसेस है वो है सूडो सेगमेंटेशन, ठीक है। ये छोटे छोटे ये सारे जो बने हैं वो किससे बने हैं, बडिंग से बने हैं ऐसे, ठीक है। ये पूरी बॉडी है उसकी, बॉडी में ये ऊपर हुक्स हैं, ये ऊपर का जो अपर पार्ट है वो रोस्टेलम है, ये सकर यहाँ पर प्रेजेंट है इसमें जो दिख रहे हैं, ठीक है। और ये जो पूरा रीजन होगा ये क्या होगा, स्कोलेक्स, और स्कोलेक्स के नीचे ये नेक, और बाकी का ये क्या होगा, स्ट्रोबिला पार्ट होगा जिसमें छोटे छोटे सेगमेंट्स प्रोग्लोटिड्स हैं, ठीक है। और ये जो टेपवर्म है या पोर्क टेपवर्म टेनिया सोलियम जो है, इसका जो अडल्ट ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, वो ह्यूमन बीइंग की जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। ह्यूमन बीइंग की जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसमें इसका जो अडल्ट ऑर्गेनिज्म है, अडल्ट टेनिया सोलियम है, वो प्रेजेंट होता है। और ह्यूमन बीइंग इनके लिए क्या है, प्राइमरी होस्ट है यहाँ पर। फिर इसके बाद लार्वा जो है वो पिग जो है उसकी मसल्स में प्रेजेंट होता है, और पिग जो है इनके लिए वो क्या है, सेकेंडरी होस्ट है। अगर कोई ऑर्गेनिज्म पिग का अंडर कुकड मतलब कम पका हुआ मीट अगर खाए तो ये लार्वा जो है उसका वो उसकी बॉडी में एंटर कर जाता है, ठीक है। और बॉडी तीन पार्ट वही स्कोलेक्स, नेक और स्ट्रोबिला, ठीक है। प्रोग्लोटिड्स जो है वो क्या शो करते हैं, सूडो सेगमेंटेशन शो करते हैं। माउथ और एनस दोनों ही इनके अंदर एब्सेंट होते हैं, मतलब डाइजेस्टिव ट्रैक्ट इनका एब्सेंट होता है। और ये जो डिजीज कोज करते हैं उसे हम बोलते हैं टेनियासिस। और टेनियासिस जब होती है तो कुछ सिम्टम्स होते हैं, जैसे एब्डोमिनल पेन होगा, रेस्टलेसनेस होगी, थकावट होगी, ठीक है, एनीमिया हो जाएगी, खून की कमी हो जाएगी उसमें, और इनडाइजेशन, ठीक है, फूड जो है प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं होगा, क्योंकि ये जो टेनिया सोलियम है ये स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लाइनिंग है उसको क्या कर देता है, डैमेज करने लग जाता है, ठीक है, और ब्लड सक करता रहता है, जिससे ऑर्गेनिज्म जो है, एनिमल जो है उसके अंदर एनीमिया हो जाता है, खून की कमी हो जाती है और कमज़ोर होता चला जाता है वो, ठीक है। ये कुछ इसके फीचर्स हैं। पूरी बॉडी आपको टेनिया सोलियम कैसे बनानी है, काफ़ी और भी ऐसे दिखा सकते थे हम, हमने इतना ही दिखाया है इसको, ठीक है। इसके बाद टेनिया सोलियम की एक स्पीसीज और है टेनिया सैजिनेटा, ठीक है। और टेनिया सैजिनेटा जो है उसकी जो लेंथ है वो टेनिया सोलियम से भी बड़ी होती है, लगभग आठ से बारह मीटर तक इसकी लेंथ होती है। टेनिया सैजिनेटा जो है इसकी लेंथ कितनी है, आठ से बारह मीटर तक इसकी लेंथ होती है, ठीक है। और ये ह्यूमन इंटेस्टाइन में ही रहता है, ठीक है। और ह्यूमन इंटेस्टाइन में कहाँ से आता है? अगर कोई यानी ह्यूमन बीइंग बीफ खाता है, बीफ ईटिंग पर्सन्स जो हैं, ठीक है, बीफ किसे बोलते हैं? काउज का जो मीट है उसको हम बीफ बोलते हैं। पिग का जो मीट है उसे हम क्या बोलते हैं? पोर्क बोलते हैं। तो जो कैटल हैं और बफेलो जो हैं उनके मीट से ये ह्यूमन बीइंग के अंदर एंटर कर जाता है, ठीक है। कोई उनका मीट खाता है कैटल का तो ये उनके अंदर एंटर कर जाता है, लेकिन वो मीट अंडर कुकड होना, अगर अच्छे से पका हुआ है तब इनके फैलने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर होते हैं, लेकिन अगर वो अच्छे से पका हुआ नहीं है तो ये ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ठीक है। तो ये टेनिया सैजिनेटा और इसका जो इंटरमीडिएट होस्ट है वो कैटल और बफेलोज है, ठीक है। और इसके बाद में एक ऑर्गेनिज्म और है फ्री लिविंग प्लेटिहेलमिन्थ्स की अगर हम बात करते हैं तो फ्री लिविंग प्लेटिहेलमिन्थ्स में जो सबसे मेन है वो है डूजेसिया, इसका दूसरा नाम है प्लेनेरिया, कॉमन नेम है प्लेनेरिया, ठीक है। फ्रेश वाटर पॉन्ड या जो स्लो मूविंग जो वाटर स्ट्रीम्स हैं उनके अंदर ये प्रेजेंट होता है। हाई पावर ऑफ रिजनरेशन होती है इसके अंदर, ठीक है। एक इसमें बडिंग, ट्रांसवर्सली बडिंग करके अगर ये ऐसे डिवाइड करें तो इसके दो ऑर्गेनिज्म जो हैं वो बन जाते हैं। अगर इसके हम तीन टुकड़े कर दें तो इस प्लेनेरिया के तीन नए ऑर्गेनिज्म जो हैं वो बन जाएंगे यहाँ से, ठीक है। मोनोसियस होता है, बाइसेक्सुअल है, फर्टिलाइजेशन यहाँ पर इंटरनल है और आई स्पॉट यहाँ पर प्रेजेंट है और आई स्पॉट जो लाइट को सेंस करेंगे यहाँ पर इनके अंदर प्रेजेंट होंगे। ये उसका डोर्सल साइड है, ऊपर की साइड डोर्सल है, इसके नीचे वेंट्रल सरफेस है इसका। तो अगर हम इसको ऐसे पलट दें तो ये इसका सरफेस हमें नज़र आएगा, वेंट्रल सरफेस, जिसमें इसका माउथ और जो गोनोपोर है वो प्रेजेंट है। ये सीलिएटेड जोन होगा और ये इसका एडेसिव जोन होगा जो किसी के नीचे किसी सबस्ट्रेट के साथ ये अटैच भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है। तो ये था प्लेनेरिया का डायग्राम और यहीं पर आपका जो प्लेटिहेलमिन्थ्स है वो कंप्लीट हो जाता है। अब नेक्स्ट फाइलम जो है वो होगा एस्केहेलमिन्थ्स, उसके बारे में पढ़ेंगे हम। इसमें इतना ही है, पूरे डायग्राम आपको अच्छे से बनाने हैं, सबको अच्छे से लेबल करना है, ठीक है। Thank you.